हेलो एप्रिवान, वेलम बेक टू मैं चानल आजकी इस वीडियो में हम बनाने जा रहे हैं बहूती क्रिस्पी, बहुती तेस्टी और बहुत चल्दी बन जाने वाला पोटेटो डोन्टा तो चलिए इसी बनाना स्राट करते हैं पोटेटो डोनर्स बनानी के लिए सबसे पहले हमें चाहिए उबले हुए आलू और यहाँ पर मैंने 400 ग्राम उबले हुए आलू लिए हैं इसे अची तरह से मैश कर लेंगे इसमें आट करेंगे कुछ स्पाइसे लाल मिर्चो का पौडर हाफ टी स्पून भुने हुए जीरे कटा हुए हरा धनिया दो से तीन बड़े चमश उबला हुए गाजर है जिसे बारी काट लिया है तीन से चार टेबल स्पून एक मीडियम साइस का प्यास इसे हमने बारी काट लिया है और एक कप ब्रैट ग्रम्स इन सभी चीजों को हम अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे इसमें आप अपने चॉइस का कोई भी वेजिटेबल एड़ कर सकते हैं इसे मिक्स करके हम साइड में रख देंगे अब इसकी डूनर्स बनाएंगे उसके लिए सबसे पहले हम हातों को ओईल से ग्रीस कर लेंगे थोड़ा सा पोर्शन लेंगे हम और इसका पहले बॉल शेप बनाएंगे उसके बाद इसे हम डूनर्स का शेप देंगे अब इसे हम थोड़ा सा फ्लैट करेंगे और जो भी साईड में क्रैक्स हैं आप उसे फिर से लैवल कर लीजए उसे पराबर कर लीजए तो ये पहले हमने इसे टिक्की का शेप दीया है जैसे आलो की टिक्की बनाते हैं और बीच में अब बीच में इसे डोनट की तरह बीच में होल देना है तो इस से आप में इसे और चीज और किसी और स्चिज दॉन्हें के घ कर Windows इन गे इस तरह से हम सबी को बना के रख लेंगे और यहां पर मैंने सबी डोनर्स बना लिये हैं और आप देख सकते हैं कि यह बनकी बिल्कुल रेडी है अब हैं में कोटिंग करनी है तो इसके तो इसके थी आमने एक बोल में लिया हैं वे दृव टीबल स्पून मैदा ऐड़, थोड़ा सा नमक एड़ Mason करेंगे और राफ लेड़ दाल म्यरजो 오ट ऑड़ ऑड़ करेंगे और इसमें हम थोड़ा थोड़ा करके पानी डालेंगे और एक पेस्ट बना लेंगे थोड़ा सा पतला ही पेस्ट बनाएंगे और आप इसकी consistency देख सकते हैं बहुत थेक नहीं है थोड़ा पतला ही है तो इस तरह का हमें बनाना है और यहां पर अलग से हमें ब्रेट क्रम्स चाहिए इसको कोट करने के लिए तो सबसे पहले हम डोनर्स को डिप करेंगे बैटर में और इसे ब्रेट क्रम्स से अच्छी तरह से कोट कर लेंगे इसको थोड़ा प्रेस करते जाएंगे जिसे ही की ब्रेट क्रम्स अच्छी तरह से चिपक जाएं सभी डूनर्स को हम इसी तरह से कोट करके रख लेंगे इन सभी डूनर्स को हमने कोटिंग कर लिया है और अब इसे डीफ राइ करेंगे deep fry करने के लिए हमें medium hot oil चाहिए और oil अच्छी तरह से गरम हो चुका है और इसमें एके करके हम जितने भी आ सकते हैं आपके कड़ाई में आप डोनर्स एड़ कर दीजे एक साइड से कलर आ जाएं उसके बाद इसके साइड से इंच कर देंगे और अच्छा सा गुल्डन कलर आ जाने तक हम इसे deep fry कर लेंगे गैस का flame हमें medium रखना है medium flame पर ही हमें इसे fry करना है थोड़ा से इसे हम साइड में इस तरह से रोप लेंगे जिसे की extra oil है निकल जाए और इसे आप सर्फ कर सकते हैं अपनी किसी भी फेवरेट डिप के साथ आप tomato ketchup या हरा रनिय किस चट्मी के साथ भी आप सर्फ कर सकते हैं बहुत ही delicious लगते हैं तो यह हमारे बहुत ही जटपट बनने वाले potato doughnuts ready है आप इसे ज़रूर ट्राइ करिएगा और अपने experience शेयर करिएगा नीचे दिये गए comment box में I hope आज की recipe आपको अच्छी लगी होगी और अच्छी लगी है तो प्लीज लाइक करें शेयर करें और मेरी चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें तो मिलते है अगले वीडियो में एक नई recipe के साथ तिल देन टेक केर और हाव वांडर्फूल देग